नमस्कार, न्यूज टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। तो चलिए नजर डालते हैं आज के जिले की खबरों पर। बालू का अवैध कारोबार रुकने का नाम नहीं ले रहा है। जिला प्रशासन और पुलिस की ओर से लगातार निगरानी करने के बावजूद बालू माफिया अवैध बालू का उठाव करने में सफल होते जा रहे हैं। चाईबासा पुलिस द्वारा शुक्रवार की रात में अवैध बालू के खिलाफ अभियान चलाया गया। इस दौरान मुफस्सिल थाना क्षेत्र से अवैध बालू लदे ट्रैक्टर को पकड़ा गया। ट्रैक्टर के चालक अजय पूर्ति ने भागने की कोशिश की तो पुलिस ने उसे दौड़ाकर पकड़ लिया। ट्रैक्टर को जब्त कर लिया गया है और गिरफ्तार चालक को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। जगन्नाथपुर थाना के सारबिल गांव के पास सड़क दुर्घटना में घायल रेलकर्मी की इलाज के दौरान सदर अस्पताल में मौत हो गई। मृतक का नाम प्रेमचंद्र बुबोंगा था। वह डांगवापोसी में रेलवे का काम करता था। बताया जा रहा है कि शुक्रवार की रात 10 बजे ड्यूटी खत्म होने के बाद वह मोटरसाइकिल से अपने गांव बड़ानंदा जा रहा था। रास्ते में सारबिल गांव के पास सड़क पर गिरे पेड़ से टकरा गया और घायल हो गया। घायल हालत में उसे नोआमुंडी टिस्को हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां उसकी हालत गंभीर देखते हुए रेफर कर दिया गया। टीएमएच जमशेदपुर ले जाने के दौरान चाईबासा में उसकी हालत बिगड़ने लगी तो सदर अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। मृतक के शव का पोस्टमार्टम सदर अस्पताल में कराया गया और पार्थिव शरीर परिजनों को सौंप दिया गया। हावड़ा मुंबई मुख्य रेल मार्ग पर गोइलकेरा के महादेव साल के पास रेल सुरंग में शुक्रवार की रात एक मालगाड़ी बेपटरी हो गई। मालगाड़ी चक्रधरपुर से राउरकेला की ओर जा रही थी। इसके डब्बे खाली थे। सुरंग के अंदर इंजन के बाद दसवीं बोगी पटरी से उतर गई। घटना की जानकारी मिलने के बाद चक्रधरपुर रेल मंडल से बैंकिंग इंजन को घटनास्थल पर भेजकर मालगाड़ी को दो हिस्सों में रेल सुरंग से बाहर निकालने का काम रात में ही शुरू किया गया। दस घंटों की मशक्कत के बाद रेल लाइन को दुरुस्त किया जा सका और अप रेलवे लाइन से परिचालन शुरू हुआ। आप अपने बच्चों को classical, semi classical, Indian state folk और बॉलीवुड डांस सिखाना चाहते हैं तो एक बेहतरीन अवसर है। स्टेशन रोड गुरुद्वारा के पास खुल गया है त्रिदलम डांस एकेडमी।
इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैगढ़ छत्तीसगढ़ के मास्टर डिग्रीधारी और डॉक्टर नीता गहरवार के शिष्य सौम्य भार्गव यहाँ आपके बच्चों को देंगे प्रशिक्षण। सौम्य भार्गव राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कथक में कई पुरस्कार जीत चुके हैं। डांस की हर कला में निपुण सौम्य भार्गव जैसे गुरु के सानिध्य में अपने बच्चों को प्रशिक्षण दिलाना चाहते हैं तो देर मत करिए, नामांकन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। JSCA inter district under 16 cricket प्रतियोगिता में आज मेजबान पश्चिमी सिंहभूम की टीम ने पलामू जिला की टीम को निन्यानवे रनों से हराकर जीत हासिल की। पहले बल्लेबाजी करते हुए पश्चिमी सिंहभूम की टीम ने निर्धारित 50 ओवर में 9 विकेट गंवाकर 280 रन बनाए। इस टीम की ओर से अमर्त्य चौधरी ने 12 चौके की मदद से चौहत्तर रन बनाए, जबकि वैभव मिश्रा ने आठ चौके और एक छक्का की मदद से बावन रन बनाया। जवाबी पारी खेलने उतरी पलामू जिला की टीम 27 ओवर तीन गेंद खेलकर आठ विकेट के नुकसान पर बहत्तर रन ही बना सकी और बारिश के कारण मैच पूरा नहीं हो सका। जेएससीए मेथड के अनुसार पश्चिमी सिंहभूम की टीम को निन्यानवे रनों से विजेता घोषित कर दिया गया। मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार अमर्त्य चौधरी को दिया गया। नारकोटिक्स डॉग मोंटी ने राउरकेला रेलवे स्टेशन में ऑपरेशन नार्कोस के तहत साढ़े नौ किलो गांजा बरामद किया। एक गांजा तस्कर को गिरफ्तार किया गया है। बरामद गांजा का बाजार मूल्य सैतालीस हजार पाँच सौ रुपये बताया जा रहा है। चक्रधरपुर रेल मंडल के आरपीएफ के द्वारा ऑपरेशन नार्कोस चलाया जा रहा है, जिसके तहत रेल के माध्यम से किसी भी तरह के मादक पदार्थ की तस्करी पर पाबंदी लगाई जा सके। इस ऑपरेशन के दौरान शुक्रवार को स्पेशल नारकोटिक्स टीम और आरपीएफ राउरकेला के द्वारा नारकोटिक्स प्रशिक्षित डॉग के साथ गांजा की तस्करी करने वाले एक गांजा तस्कर को पकड़ा गया, जिसका नाम विपिन कुमार यादव है। वह उत्तर प्रदेश के देवरिया जिला का रहने वाला है। विपिन कुमार यादव के पास से गांजे से भरा हुआ एक बैग मिला, जिसमें साढ़े नौ किलो गांजा था। बरामद गांजा का बाजार मूल्य लगभग सैंतालीस हजार पाँच सौ रुपये है। इस तस्कर को पकड़े गए गांजे के साथ राजकीय रेल पुलिस राउरकेला को उचित कार्रवाई के लिए सुपुर्द किया गया।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप। नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, Chaibasa.
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप। नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, Chaibasa. जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम, मजबूती ज्यादा। आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर एनएसएस बीएड यूनिट की ओर से महिला कॉलेज Chaibasa में पौधारोपण किया गया। वर्ष 2022 विश्व पर्यावरण दिवस का थीम ओनली वन अर्थ को आधार मानकर कविता लेखन और टी शर्ट पेंटिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस अवसर पर प्राचार्य डॉक्टर लोकनाथ ने पौधारोपण किया। उन्होंने कहा कि हमें जल संकट की समस्या की ओर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। पौधे के साथ साथ जल संरक्षण भी आवश्यक है। एनएसएस कार्यक्रम पदाधिकारी डॉक्टर अर्पित सुमन ने कहा कि एनएसएस यूनिट की ओर से बर्थडे क्लब मनाया जा रहा है, जिसमें छात्राओं को उनके जन्म दिवस पर पौधा दिया जाता है। उन्होंने कहा कि पौधा लगाना ही बड़ी बात नहीं है, बल्कि उसकी उचित देखभाल करना महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि 5 जून को गूगल मीट के द्वारा वेबिनार का आयोजन कराया जाएगा, जिसमें विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की थीम पर परिचर्चा की जाएगी। पश्चिमी सिंहभूम चेंबर ऑफ कॉमर्स का प्रतिनिधि मंडल अध्यक्ष राजकुमार ओझा के नेतृत्व में पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा और सिंहभूम की सांसद गीता कोड़ा से मिला। उन्हें ज्ञापन सौंपते हुए झारखंड सरकार द्वारा सर्किल रेट के हिसाब से होल्डिंग टैक्स वसूलने के निर्णय को वापस लेने की मांग की। झारखंड सरकार के कैबिनेट ने होल्डिंग टैक्स में तीन से पाँच गुना की बढ़ोतरी कर दी है, जिसके कारण आवासीय एवं व्यावसायिक भवनों के टैक्स में काफ़ी बदलाव हुआ है। चेंबर का कहना है कि पिछले दो सालों में महामारी और आपदा के कारण लोग परेशान रहे। धीरे धीरे आर्थिक स्थिति सामान्य हो रही है। ऐसे में आम आदमी के ऊपर सरकार द्वारा इतना बोझ डाल देना कहीं से भी न्याय संगत नहीं है।
ऑपरेशन नार्कोस के तहत चक्रधरपुर रेल डिवीजन के झारसुगोड़ा स्टेशन से तीन व्यक्तियों को 45 किलो गांजा के साथ गिरफ्तार किया गया है। तीनों व्यक्ति एक एक ट्रॉली बैग लेकर दिल्ली की ट्रेन पकड़ने के लिए स्टेशन पहुंचे थे। संदेह होने पर बैग की जांच की गई, तब उसके अंदर गांजा होने का खुलासा हुआ। पकड़े गए तस्कर नंदकिशोर पटेल, दिनेश तिवारी और पवन कुमार यादव कटनी, मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं। बरामद गांजा की कीमत करीब सवा दो लाख रुपए बताई जा रही है। आज के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक न्यूज़ टाइम्स की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।